तो हलो दोस्तो आप लोगों को यहाँ पे बताने वाला हूँ UGC की गाइडलाइन्स यहाँ पे जारी हो चुकी है अभी यह 5 मिट पहले जारी हुई है दोस्तो यहाँ पे जैसा कि आप लोग देख सकते हो UGC revised guideline on examination and academic calendar for the university in view of COVID-19 pandemic में 100 दोस्तो यहाँ पे आप लोगों को यहाँ पे कुछ आप लोगों को दिखा दूँ प्रूप के यहाँ पे जैसा कि आप लोगों को यह ABP news है ABP news पे दोस्तो आप लोगों को यहाँ पे मिल जाएगा विस्विद्याले को परिच्छाए कराने की मंजूरी मिली और यहाँ जैसा कि ग्रह मंत्राले ने परिच्छा कराने को मंजूरी दी है यहां पर जहरी धरी धंडी दे दी है तो दोस्तों यहां पर जैसा कि टूट भी हो चुके हैं यहां पर डाक्टर रमेश पुखरियाल नियास यहां पर इंटरमीडियर समिस्टर इंटरमीडियर समिस्टर के उनको यहां पर इंटरमीडियर के जरिये यहां पर प्रमोट बगारा किया जाए लेकिन यहां पर यूजीसी की गाइडलाइन्स अभी आनी है ठीक है वो भी यूजीसी की गाइडलाइन्स थे अगर जो यूजीसी कहता है कि intermediate को promote किया जाए ठीक है और यहां पे यह जैसा कि आप लोग देख सकते हjung será यहां पे जो आप लोग计 को बताथ है यहां पे जोhrom nation है वह यहां पे final येर के होंगे दोस्तों यहां पर आप लोगों को यहां पर बतादू यहां पर पांच मिनट पहले यह अपडेट हुआ है यूजीची की गाइडलाइंस आप लोग देख तो फाइब मिनट आएगो दोस्तों यहां पर देख सकते हो UGC guidelines यहां पर University Grant Commission UGC ने graduate और post graduate के final year की परिचाएं रद दिर ना कराने का फैंसला लिया है आयोग ने मना है कि result जारी करने के लिए online अथो offline किसी भी समय संभव तरीके से परिच्छाएं आयोजित की जानी चाहिए केंदरी ग्रह मंतलारे ने आज Higher Education Secretary को पत्र लेकर कॉलेजी युनिवेस्टी की final year की परिच्छाएं आयोजित करने के लिए हरी ज़ंडी दे दी है पत्र में कहा गया है कि कॉलेजों की result तयार करने के लिए परिच्छाएं आयोजित करना जरूरी है और यहाँ पर देख सकते 20 विद्याले अनुदान आयोग UGC दुहारा आज 20 विद्याले महाविद्याले डीम्स विद्याले और कॉलेजियों और अन्य उच्छ सिच्छा सस्तानों में विविड़न पार्ट करोमें की अंतिर बस या समिस्टर की परिच्छाएं के लिए नया निर्देश यहां पे दिसानिर्देश गाइडलाइंस 2020 जारी किये गए हैं जिसके तैद यूनिवेस्टी और कॉलेजियों को फाइनल येर के एक्जाम आयोजित करना अनिवार कर दिया गया है हाला कि उजीसी की गाइडलाइंस आने से पहले ही कई उनिवेस्टी ने अपने इस तर पर ही एक्जाम को लेकर फैसला ले लिया था वहीं कई उनिवेस्टी और कॉलेजे फाइनल यर्स और सेमिस्टर एग्जाम के लिए UGC की गाइडलाइन्स का इंतजार कर रहे थे दोस्तों यहाँ पे जैसा कि आप लोग देख सकते हो यह गाइडलाइन्स आ चुकी है दोस्तों यहाँ पे बता दिया गया है और आप लोगों को यहाँ पे तो दोस्तों मैंने यह यूज बता दी है UGC की गाइडलाइन्स यहाँ पे फाइनल यर्स की जो एग्जामनेशन है वे यहाँ पे कंडेक्ट करवाज जाएंगे जो अंतिम सेमिस्टर था दोस्तों यहाँ पे और यहाँ पे बता दू जो यहाँ पे फर्स्ट यर्स सेकंड यर के स्टूडेंट है तो यहाँ पे उनके लिए यहाँ पे अभी कोई नहीं आया है उनका फैसला और यहाँ पे ब year करेगा और एक्जाम होंगे की नहीं होंगे लेकिन यहां पे जो फैनल येर की स्टूडेंट है जो अंटिम सेमिस्टर है उनके एक्जामनेसन दोस्तों यहां पे होंगे बिल्कुल होंगे और यह यूजी सी की गाइड लैंस होती है जो एक बाद डिसाइड होता है और यूजी सी यहां पे जो है यहां पे हो जाता है डिसाइड होने के बाद एक्जामनेसन करवाए जाते हैं यूजी सी करवाता है एक्जामनेसन और सारी university मान यहाँ पर यह फैसला मानती है एकेटिव हो या फिर कोई भी university हो जुसमें आप लोग पढ़ते हो किसी भी university हो वो UGC की guidelines follow करती है तो दोस्तों यहाँ पर जो भी अंतिम बर्स के student है उनकी examination जरूर होंगे दोस्तों यहाँ पर आई हो आप लोगों को यह UGC की guidelines बहुत लोग अंतिजार कर रहे थे तो दोस्तों फाइनली आज announcement हो चुका है तो आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिना मिलते हैं ने अच्छ वीडियो थैंक्यू बाइबाइबाइब